तो ज़िंदगी हमेशा हर इंसान को अपने जीवन में सफल होने का एक मौका ज़रूर देती है, लेकिन कुछ इंसान उस मौके को अनदेखा करके हाथ से जाने देते हैं। लेकिन कुछ लोग उस मौके को हाथ से जाने नहीं देते, उसका फ़ायदा उठाते हैं और उसी के सर पर अपनी ज़िंदगी में बहुत बड़े आदमी बन जाते हैं, बहुत सफल हो जाते हैं। इसी बात को समझाने के लिए आज मैं आपको एक खूबसूरत सी कहानी सुनाती हूँ। एक बार एक छोटे से पेट्रोल पंप पर ब्लैक कलर की मर्सिडीज़ बेंज आकर खड़ी हो जाती है। वहाँ पर काम कर रहा वर्कर उस कार को देखकर बहुत अंदर ही अंदर खुश होता है। उस कार से ओनर बाहर आता है और उसे बोलता है कि इसमें दो हज़ार का पेट्रोल भर दीजिए। और वो पेट्रोल भरना शुरू तो कर देता है वर्कर, लेकिन उस कार को बड़े ध्यान से हंसते हंसते देख रहा होता है। तभी वो ओनर, वो बिजनेसमैन उससे पूछता है कि आप इस कार को ऐसे क्या देख रहे हैं, किन ख्वाबों में डूब गए हैं आप? तो वह जवाब देता है, सर ये मेरी ड्रीम कार है, मैं भी एक दिन चाहता हूँ कि मैं इतना सफल हो जाऊँ और मेरे पास भी यही ब्लैक कलर की मर्सिडीज़ बेंज कार आ जाए। तो वो बिजनेसमैन उससे बोलता है, तुम ज़िंदगी में सफल होना चाहते हो, ठीक है, मैं तुम्हें मेरा विजिटिंग कार्ड देता हूँ, कल मेरे ऑफिस ज़रूर विजिट करना इस एड्रेस पे, मैं तुम्हें बिजनेस करने की कुछ ट्रिक्स दूंगा, जिन ट्रिक्स के आधार पर तुम अपने जीवन में सफल ज़रूर हो पाओगे, कल मेरे ऑफिस आना ज़रूर। और उसे विजिटिंग कार्ड देकर वहाँ से चला जाता है। अब वो वर्कर पहले तो सोच में पड़ जाता है कि आजकल टीवी पर बहुत न्यूज़ आई है, बहुत लोग फेक काम करते हैं, पैसे लेकर बाद में धोखा दे देते हैं, कहीं मेरे साथ कुछ ऐसा तो नहीं हो जाएगा, मुझे उसके ऑफिस जाना चाहिए या फिर नहीं। और ये सोचते सोचते उसके दिमाग में जाने क्या बात आती है कि वो उस विजिटिंग कार्ड को डस्टबिन में फेंक देता है और ये डिसीजन ले लेता है कि वो उस ऑफिस में नहीं जाएगा, वो उस पेट्रोल पंप पर नौकरी कर कर ही खुश है और अगली गाड़ी में पेट्रोल भरना शुरू कर देता है। अब काफ़ी समय बीत जाता है कि तीन साल बाद उसी वर्कर के पास उसी पेट्रोल पंप पर वही सेम ब्लैक कलर की मर्सिडीज़ बेंज आकर फिर से खड़ी होती है। लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि उस बार उस गाड़ी के अंदर बैठा हुआ ओनर कोई और होता है। वो कार से उतरता है और फिर से कहता है कि मेरी कार में दो हज़ार का पेट्रोल भर दीजिए। वो वर्कर फिर से मर्सिडीज़ बेंज को देखकर बहुत खुश हो जाता है, उसके ख्वाबों में डूब जाता है। वो बिजनेसमैन जो इस बार वो नहीं लेकिन कोई और था, फिर से उससे पूछता है कि आप किन ख्वाबों में डूबे हैं, आपको याद होगा तीन साल बाद, तीन साल पहले ऐसी एक सेम कार आपके पेट्रोल पंप पर आकर खड़ी हुई थी। तो वो वर्कर कहता है, हाँ खड़ी तो हुई थी, लेकिन आप कैसे जानते हैं? तो वो कहता है, उस कार में से जो बिजनेसमैन उतरा था, तुम उसने तुम्हें एक विजिटिंग कार्ड भी दिया था और कहा था कि मेरे ऑफिस ज़रूर विजिट करना। वो कहता है, हाँ कहा था, लेकिन आपको कैसे पता ये सब? तो वो बिजनेसमैन जवाब देता है कि जब ये हुआ था तब मैं इसी पेट्रोल पंप में एक वर्कर का तुम्हारी तरह काम करता था, लेकिन तुमने इस मौके को, इस अपॉर्चुनिटी को गंवा दिया और कार्ड को डस्टबिन में फेंक दिया।
लेकिन जब मैंने उस कार्ड को देखा तो मैंने उसे डस्टबिन से निकाला, उसी नंबर पर कॉल किया और अगले दिन तुम्हारी जगह मैं उस बिजनेसमैन के पास बिजनेस करने की ट्रिक को समझने के लिए गया। और आज उन्हीं ट्रिक्स को समझने के बाद मैं इतना सक्सेसफुल हो गया कि तीन साल बाद तुम्हारी तरह ही जिस कार के सपने मैंने देखे थे उस कार का ओनर मैं हूँ। अगर तुमने भी उस दिन वो अपॉर्चुनिटी ना गवाई होती, कम से कम एक बार वहाँ विज़िट किया होता, तो शायद आज तुम्हारे पास भी तुम्हारी ये ड्रीम कार होती। दोस्तों, इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि ज़िंदगी जब भी आपको सफल होने के लिए कोई मौका दे, कोई अपॉर्चुनिटी दे, तो ये मत सोचिए कि उसका रिज़ल्ट क्या होगा। उस मौके को एक बार अपना कर देखिए, उसे यूटिलाइज करके देखिए, क्योंकि ज़िंदगी रिस्क के आधार पर ही तो चलती है। जब तक आप कुछ नया करने की सोचेंगे नहीं, रिस्क लेंगे नहीं, आप कैसे कह सकते हैं कि उसका रिज़ल्ट अच्छा होगा या बुरा? क्योंकि भगवान ने रिज़ल्ट के बाद आपके जीवन में क्या लिखा है, सक्सेसफुल होना या फिर नाकामयाब होना, वो आप थोड़ी जानते हैं। इसलिए कभी भी किसी अपॉर्चुनिटी को ऐसे ही खाली गवाइए मत, उसे एक बार यूटिलाइज कर कर ज़रूर देखिए। और जिन लोगों ने अपनी ज़िंदगी में एक बार ऐसे ही अपॉर्चुनिटी को गवाया है लेकिन फिर से एक अपॉर्चुनिटी को चाहते हैं, उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा। और आपको मेरी ये कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ऐसी अमेजिंग वीडियोज़ के लिए हमें लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।